हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल NAVI CLASSES में। और ये नोटिफिकेशन आई है इग्नू की तरफ से कि इसमें जो है डेट शीट आ गई है आपके टर्म एंड एग्ज़ाम्स जो कि जून में होने वाले हैं, उनके लिए टेंटेटिव डेट शीट आई है। डेट शीट रिलीज़ हुई है ट्वेंटी सिक्स ऑफ अप्रैल, यानी कि येस्टरडे ये डेट शीट रिलीज़ हुई थी। और ऑनलाइन ये जो आपकी डेट शीट है ये टेंटेटिव डेट शीट है। अगर आपको कोई भी ऑब्जेक्शन है या आपका पेपर क्लैश हो रहा है सिर्फ उस चीज़ को छोड़ के कि वो सेम ग्रुप के पेपर ना हो, तो आप जो है अभी अपनी रिक्वेस्ट डाल सकते हो, क्योंकि ये अभी फाइनल डेट शीट नहीं है, टेंटेटिव डेट्स आई है। ये फाइनल तब बनेगी जब इस पर कोई ऑब्जेक्शन नहीं होगा। Portal for online submission of exam form जो है हैज़ बीन ओपन। आपको पता है एक मार्च से ही खुल गया था पोर्टल और रजिस्ट्रेशन चल ही रही है। अगर आपको एग्ज़ाम के लिए रजिस्टर करना है तो आप कर सकते हैं, आपने अभी तक नहीं किया है तो। और इसमें ये बोला है कि जो ग्रुप नीचे आपको ग्रुप ग्रुप दिए हैं, ग्रुप वन टू सिक्स, अगर एक ग्रुप के सब्जेक्ट्स हैं और दो दो या दो से ज़्यादा आपने सब्जेक्ट सेम ग्रुप के लिए हैं तो उसमें डेट शीट में चेंज कभी नहीं होता है। ये मैं अपनी पहली वीडियोस में भी आपको बता चुकी हूँ कि उसमें चेंज नहीं होगा, लेकिन अलग-अलग ग्रुप का अगर सब्जेक्ट आपका क्लैश हो रहा है एग्ज़ाम, तो आप जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं उसमें चेंज के लिए। फिर बात आती है कि क्वेश्चन पेपर जो होगा कुछ सब्जेक्ट्स के आपके एमसीक्यू बेस्ड आते हैं। बार बार कैंडिडेट्स की रिक्वेस्ट आती हैं कि अब की बार भी होगा क्या एमसीक्यू बेस्ड। तो जो गिवन सब्जेक्ट्स आपको ये दिए हैं, ये किसी भी कोर्स के अंडर अगर ये सब्जेक्ट कोर्स है तो इन सारे सब्जेक्ट्स कोड का आपका जो एग्ज़ाम होगा वो एमसीक्यू बेस्ड होगा। और जो आपकी ये क्यूरी रहती है कि असाइनमेंट तो जो है आपकी वो तो थ्योरेटिकल आती है हंड्रेड मार्क्स की, तो देखिए असाइनमेंट में आपके एमसीक्यूज़ नहीं आते हैं। हालाँकि पेपर जो है वो आपका एमसीक्यू बेस्ड होता है और बुक्स जो है आपकी वो आपकी सारी थ्योरेटिकल है। और बुक्स भी आप जिन कैंडिडेट्स की जो बोल रहे हैं कि हमने बुक्स नहीं मंगवाई या बुक्स कैसे अब क्या कर सकते हैं, हमने आ, हमारी हमने ऑर्डर किया था और अभी भी नहीं आई, तो इग्नू ई ज्ञान कोश से आप अपनी बुक्स जो है free of cost soft copy download कर सकते हो। किसी भी सब्जेक्ट की आपको बुक चाहिए, इग्नू ई ज्ञान कोश से आप, आप गूगल करेंगे आपके सब्जेक्ट का नाम लिख करके कि study material for this subject IGNOU, तो आपको जो है ई ज्ञान कोश का भी वहाँ पर एक वेबसाइट मिल जाएगी और आप वहाँ से जो है आप किस जिस भी सब्जेक्ट को आपको रिक्वायरमेंट है उस आप उसकी सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड करके वहाँ से आप पढ़ सकते हो। और ये है देखो कुछ कोर्स कोड ये दिए हैं, इनका दो कोड का हो सकता है शायद पहले इसका ऑब्जेक्टिव हुआ हो, लेकिन अब डिस्क्रिप्टिव पेपर है इन दो कोड्स के लिए।
और learners appearing in term end exam June 2024 onwards in these are permitted to write their scripts in Bengali language भी आपको अलाउड है। इससे पहले बंगाली लैंग्वेज जैसे कुछ आपके एग्ज़ाम होते थे उनमें आप बोलते थे कि इंग्लिश हिंदी बाइलिंगुअल आते हैं क्वेश्चंस, तो आपके कुछ जो थे वो आपके सब्जेक्ट्स वो उड़िया में भी आते थे, लेकिन अब बंगाली में भी है। ये जो सब्जेक्ट्स कोर्स डिटेल जिनकी दी हुई हैं ये सब्जेक्ट्स आप जो है बंगाली में भी आपके हैं। अब ग्रुप दिए हुए हैं कि ग्रुप वन में कौन-कौन से सब्जेक्ट आते हैं, मतलब कि अगर इनमें से किसी में या ग्रुप टू के में या थ्री में इनका जो भी पेपर होगा एक सेम शिफ्ट सेम डे होता है एक ग्रुप का, जैसे ग्रुप वन का ग्रुप टू का, इस तरीके से एक पर्टिकुलर ग्रुप का पेपर एक दिन ही आपका एक ही शिफ्ट में होगा। और बाकी जैसे यहाँ पर भी दिए हुए हैं कुछ, बाकी जो आपके पेपर अभी टेंटेटिव Datesheet के हिसाब से हैं वो आपके सेवेंथ ऑफ जून से स्टार्ट होंगे। हमेशा की तरह दो शिफ्ट रहेंगी, मॉर्निंग एंड इवनिंग शिफ्ट। और मॉर्निंग में आपकी जो ये subject कोर्स दिए हुए हैं, इवनिंग में दिए हुए हैं। आप जो भी subject में इसकी पीडीएफ जो है अपने टेलीग्राम ग्रुप पर NAVI CLASSES पर शेयर कर दूँगी, आप हमें वहाँ ज्वाइन कर लेना अगर नहीं किया है तो। तो इसमें आप जैसे ही आप जैसे आपको ये मिलता है आप सर्च कर सकते हैं यहाँ पे क्लिक करके अपना बिना स्पेस के अपने subject का कोड डालना, आपको उसी subject पर वो ले जाएगा। क्योंकि आपको बहुत कैंडिडेट्स के मैसेज ऐसे आते हैं कि वो Datesheet में अपना subject नहीं ढूंढ पा रहे, तो इस तरीके से आपको जो है इसमें सर्च बॉक्स में जा कर के आपका subject टाइप करके एंटर करना है, तो आप जो है अपने उस पर्टिकुलर subject की कोड पे आप पहुँच जाओगे, आपको पता चल जाएगा आपकी मॉर्निंग शिफ्ट है, इवनिंग शिफ्ट है, जो भी है। तो सेवेंथ ऑफ जून से इस Datesheet के हिसाब से आपकी जो है मैंने बताया है पेपर स्टार्ट है। और बहुत कम होता है कि पेपर पोस्टपोन हो, चाहे इलेक्शन है चाहे जो मर्जी है, आपके पेपर ये होंगे ही होंगे। क्योंकि कोरोना टाइम में भी जो है एग्ज़ाम यूनिवर्सिटी ने जो Datesheet दी थी, जैसे ही थोड़ा सा लॉकडाउन खुला था सबसे पहले यूनिवर्सिटी ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवा गई थी, जबकि काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ जो है वो ऑफलाइन भी होम बेस्ड एग्ज़ाम भी जिन्होंने लिए थे, लेकिन ऐसा इस यूनिवर्सिटी ने नहीं किया। थर्टीन्थ ऑफ जुलाई को आपके जो है एग्ज़ाम्स कंक्लूड होंगे। आपको मैंने बता ही दिया है चेक करने का तरीका। बाकी कुछ सब्जेक्ट्स के नोट हम प्रोवाइड करते हैं, like B S F one zero one, M C Q based, F S T zero one, और आपका ई एच आई फाइव है, B S W four five six है, ए डी वन है, इको थर्टीन है, B G one zero four है। तो इन सब्जेक्ट्स के नोट्स अगर आपको चाहिए हो तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स में बता देना। और वैसे मैं आपको इसमें वीडियो के मतलब डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी आप कैसे व्हाट्सएप के थ्रू हमसे जो है नोट्स ले सकते हैं। नॉमिनल चार्जेस हैं उसके, बिल्कुल फेयर चार्जेस रखे हैं, मेहनत जितनी हुई है उसके हिसाब से।
और आपको पीडीएफ ही प्रोवाइड की जाएगी। जैसे ही आप हमसे कांटेक्ट करेंगे, अगर ऑनलाइन होते हैं, व्हाट्सअप ऑन होता है, आपको तुरंत करते हैं कि साथ साथ जो है आपका कुछ सेकंड्स के अंदर ही रिप्लाई कर दें और जैसे ही आप पेमेंट करते हैं तो सेकंड्स के अंदर ही आपको पीडीएफ जो है फॉरवर्ड कर दी जाती है। तो अगर आपका कुछ और डाउट बचा है इससे रिलेटेड आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। और अभी स्टडी मटेरियल तो ये है कि मतलब नोट्स तो किसी और नए सब्जेक्ट के अभी इतनी जल्दी प्रोवाइड नहीं करवा पाएँगे, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ज़रूर बता देंगे। तो आप अपनी रिक्वेस्ट आप बता सकते हो कि आपको कौन से सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए तो उन पे एक वीडियो बना देंगे, या किस टॉपिक पर आपको, जैसे कि आपको कि ओ एम आर शीट आपने कैसे फिल करनी है। और हाँ बता दूँ कि एम सी क्यू बेस्ड जो एग्ज़ाम होंगे आपके, ये भी क्यूरी आई है कुछ कैंडिडेट्स की मेरे पास टेलीग्राम पर भी और व्हाट्सएप पर भी कि पेपर कंडक्ट कैसे करवाया जाएगा, क्या आपको उसमें टिक करना होगा? नहीं, क्वेश्चन पेपर में टिक नहीं करना होता आपको। जैसे आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देते हैं तो उसी की तरह आपको एक ओ एम आर शीट मिलेगी जिसमें आपको जो है करेक्ट बबल्स जो है आप बॉल पॉइंट पेन से फिल करने हैं। आप ब्लू ब्लैक जो मर्जी चाहे पेन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बॉल पेन ही होना चाहिए, तो आप वो यूज़ करेंगे। फिर वो आपकी जो है ओ एम आर रीडर से ही आपकी वो स्कैन होंगे, आपकी मतलब कंप्यूटराइज्ड बेस्ड होगा, उसमें मैनुअल प्रोसेस नहीं होता है चेकिंग का। तो उम्मीद है कि वैसे तो आपकी जो जो मेन क्वेरीज थी मैं आ, मैंने जो भी स्टूडेंट्स के मैसेज आए थे वो आंसर कर दी हैं। अगर फिर भी कुछ आपको पूछना है इससे रिलेटेड तो आप मुझे बता सकते हैं। Thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और नोटिफिकेशंस पसंद आती हैं, कंटेंट पसंद आता है, वीडियो लाइक और शेयर भी कीजिए। आपसे ये रिक्वेस्ट है। Thanks for watching this video.